नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल Man ki chahat पर। दोस्तों, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। सच्ची श्रद्धा से कमेंट में जरूर लिखें हर हर महादेव, राधे राधे। देवों के देव महादेव सदैव आप पर अपनी कृपा बनाए रखें। औरतें सोते समय अपने पास भूल से भी ना रखें ये चीज, वरना आता है दुर्भाग्य। इसी के साथ इस वीडियो में हम जानेंगे कि कौन से वह काम है जो आपको रात के समय नहीं करने चाहिए, और साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि आपको बिस्तर की कौन सी तरफ सोना चाहिए, कौन सी करवट सोना चाहिए, जिससे कि अगर आपके ऊपर कोई भी नकारात्मक प्रभाव है तो वह दूर हो जाएगा। तो पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, सच्ची श्रद्धा से कमेंट में जरूर लिखें हर हर महादेव, राधे राधे। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि मनुष्य के लिए सुबह जागने का स्वरूप धाम समय ब्रह्म मुहूर्त होता है। जो भी मनुष्य ब्रह्म मुहूर्त पर जागते हैं वह अपने जीवन में सुख, समृद्धि और ऐश्वर्य की प्राप्ति करता है। ब्रह्म मुहूर्त पर जागने वाले व्यक्ति को जीवन में कभी निराशा हाथ नहीं लगती। ऐसे व्यक्ति पर भगवान की कृपा सदैव बनी रहती है। तो दोस्तों, चलते हैं और सुनते हैं गुरुजी से कि वह क्या कहते हैं इसके बारे में। दोस्तों, हमारी शास्त्रों में रात्रि को सोने से लेकर सुबह जागने तक किए जाने वाली सभी क्रियाकलापों के विषय में बड़ा ही महत्वपूर्ण ज्ञान दिया है, जिसे आज का विज्ञान भी लाभकारी मानता है। जो हमारे प्राचीन आर्षि मुनियों ने एक हजार वर्ष पहले बताया था, वह विज्ञान आज हमें बता रहा है। लेकिन फिर भी कुछ लोग अपने प्राचीन मूल्यों पर ध्यान नहीं देते हैं और इनसे मिलने वाले शुभ फलों से वंचित रह जाते हैं। वास्तुशास्त्र के अनुसार हमें रात को सोते समय अपने पास कुछ ऐसी चीज नहीं रखनी चाहिए जिनसे निकलने वाली नकारात्मक जब हमारे जीवन पर गहरा प्रभाव डालती हो। वास्तुशास्त्र में बताया गया है कि यह चीज अगर कोई स्त्री पास रखकर सोती है तो उसके जीवन में दुर्भाग्य आता है। घर परिवार में आर्थिक परेशानियां शुरू हो जाती हैं, परिवार में कला बढ़ता है, अचानक धन का नाश हो जाता है और विद्यार्थियों का भविष्य भी खराब होने लगता है। इसलिए आप भी सोते समय अपने पास ये चीज रख कर ना सोए। बहुत से लोग जाने अनजाने में इन चीजों को अपने पास रखकर सोते हैं। शायद यह किसी गलत जानकारी के कारण करते हैं या फिर जगह की कमी के कारण वो सोते समय इन चीजों को अपने सिरहाने पर रखकर सोते हैं, जिसके कारण उन्हें कई परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो चलिए जान लेते हैं वास्तुशास्त्र के अनुसार हमें सोते समय अपने पास कौन सी चीज नहीं रखनी चाहिए। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले दोस्तों।
पहली बात, वास्तुशास्त्र के अनुसार मनुष्य को सोते समय अपने पैर दक्षिण अथवा पूर्व दिशा में नहीं रखनी चाहिए। यथार्थ आपको अपने पैर उत्तर दिशा या पश्चिम दिशा में रखकर सोना चाहिए और अपना सिर पूर्व दिशा या दक्षिण दिशा में रखना चाहिए। इस तरह सोने से मनुष्य के शरीर में सकारात्मक ऊर्जा अधिक मात्रा में संचार होती है और वह जीवन में सदैव उन्नति करता है। दूसरी बात, कई लोग सोते समय अपने पास पानी रखकर सोते हैं। वास्तुशास्त्र में इससे अशुभ कारक माना गया है। सोते समय अपने सिरहाने जल रखने से व्यक्त चंद्रमा प्रभावित हो जाता है और इसका असर उसके मानसिक स्वास्थ्य पर भी पड़ है। इसलिए व्यक्ति को अपने सराहनीय पानी रखकर कभी भी नहीं सुनना चाहिए। तीसरी बात, सोते समय ध्यान रखें कि अपने पास या बेड के नीचे जूते अथवा चप्पल कभी भी ना रखें, यह दुर्भाग्य को आमंत्रण देता है। चप्पल और जूते पैरों में पहनने के साधन है। हमारी शरीर की सारी नकारात्मक ऊर्जा इन्हीं से होकर बाहर निकलती है। अगर आप इन्हें अपने पास रखकर सोएंगे तो इसका असर आपके जीवन पर पा डी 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 एच सकता है। चौथी बात, वास्तुशास्त्र के अनुसार जिससे स्थान पर आप सोते हैं उस स्थान पर आपके सामने आई ना बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। सोते समय आईने में अपनी छवि कभी नहीं देखनी चाहिए और सुबह उठने के तुरंत बाद देखना दुर्भाग्य कारण होता है और इससे निडर और भ्रम पैदा होता है और बुरे सपने भी आते हैं। साथ ही इसके नकारात्मकता के कारण जीवन अस्त व्यस्त हो जाता है। पांचवीं बात, वास्तुशास्त्र के अनुसार सोते समय अपने पास किसी भी प्रकार का सुगंधित तेल ना रखें। तेल नकारात्मक शक्तियों को आकर्षित करता है। अगर अपने पास रखेंगे तो ये नकारात्मक शक्तियां आपके जीवन में प्रभाव डाल सकती हैं, जिसके कारण जीवन अस्त व्यस्त हो जाता है। छठी बात, वास्तुशास्त्र के अनुसार अपने सराहने यह अपने आसपास किताबें रखकर सोना अनुचित माना गया है। खासकर विद्यार्थियों को इस बात का ध्यान रखना चाहिए क्योंकि किताबों में मां सरस्वती जी का वास होता है। उन्हें अपने सिरहाने पर रखकर सोने से किताबों का अपमान होता है, जिससे मां सरस्वती जी की कृपा आपको प्राप्त नहीं हो पाएगी। किताबों को पार हैचने के बाद उनको उचित स्थान पर रखें। सातवीं बात, शास्त्रों के अनुसार मनुष्य को धन संबंधित कोई भी चीज अपने सिरहाने रखकर नहीं सोना चाहिए। इससे अचानक खर्च बढ़ने लगते हैं और धन की हानि का सामना करना पड़ जाता है। पैसे को उसकी उचित स्थान पर रखना चाहिए। धन का महालक्ष्मी की तरह ही सम्मान करे तभी उसने वृद्धि होती है। आठवीं बात, कभी भी अपने बेडरूम में किसी भी कोने में झाड़ू खड्डी करके ना रखें, इससे धन की हानि होती है और घर में तनाव की स्थिति बनी रहती है। नौवीं बात, रात में सोते समय अपने पास किसी भी प्रकार के धूम्रपान या नशे की वह तू ना रखें या बेडरूम के अंदर किसी भी प्रकार के चित्र या साहित्य ना रखें। ऐसा करने से आसपास का वातावरण अपवित्र हो जाता है और नकारात्मकता फैलती है, जिससे स्थान पर आप सोते हैं उस स्थान की दीवार पर कभी भी हिंसक पशुओं या लड़ाई के चित्र नहीं लगाने चाहिए। इसका नकारात्मक प्रभाव आपके ऊपर पड़ जाता है और आपका स्वभाव अधिक उग्र बनने लगता है, जिस कारण आपको कई परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। सोते समय अपने सिरहाने में कभी भी चाबियां यह लोहे की चीज भूल से भी ना रखें, नहीं तो व्यक्ति की शत्रु की संख्या अधिक बढ़ जाती है। लेकिन अगर आप शत्रुओं से तो सोते समय अपने पलंग के नीचे एक लोहे का रोड अवश्य रखी, लेकिन इसे अपनी सराहनीय भूल कर भी ना रखें। तो ये थी वो चीज जो सोते समय हमें अपने पास नहीं रखनी चाहिए। इसी तरह शास्त्रों में कुछ ऐसे कार्यों का भी जिक्र है जिन्हें हमें रात में नहीं करना चाहिए, क्योंकि इन कामों को करने से नकारात्मक शक्तियां बढ़ती हैं। नंबर एक, मान्यता है कि रात के समय कभी भी नाखून नहीं काटने चाहिए, इससे घर में दरिद्रता आती है। कहा जाता है जो लोग रात में नाखून काटते हैं उनसे मां लक्ष्मी रूठ जाती है। नंबर दो, शास्त्रों के अनुसार रात को बाल खोलकर सोने से नकारात्मक शक्तियां आकर्षित होती हैं। मान्यता है कि जो महिलाएं रात के समय बाल खोलकर सोती हैं उनके घर की खुशहाली प्रभाव पड़ रहता है और पति की आयु भी कम होती है। नंबर तीन, परफ्यूम लगाकर शादी या पार्टी में जाना बहुत लोगों का शौक होता है, लेकिन अगर पार्टी रात के समय हो तो परफ्यूम लगाकर नहीं जाना चाहिए। माना जाता है कि ऐसा करने से अच्छी और बुरी दोनों तरह की शक्तियां हमारी ओर आकर्षित होती हैं, या अगर आपने इत्र का इस्तेमाल किया है तो सोने से पहले कपड़े जरूर बदल लें। रात में सोते समय लोग घर में खुशबू के लिए स्प्रे करते हैं। वास्तु के अनुसार ऐसा भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे घर में नकारात्मक आती है। नंबर चार, रात के समय कभी भी झूठे बर्तन रसोई में नहीं छोड़नी चाहिए। मान्यता है कि जो लोग रात को बर्तन गंदे छोड़ाते हैं या रसोई की सफाई नहीं करते, उनके घर में कभी भी लक्ष्मी वास नहीं करती। नंबर पांच, मान्यता है कि रात को या सूरज के ढल जाने के बाद घर में झाड़ू नहीं लगानी चाहिए। घर की बरकत खत्म होने लगती है। झाड़ू में मां लक्ष्मी का वास माना जाता है, इसीलिए झाड़ू को दक्षिण दिशा में रखकर सोना चाहिए। इससे मां लक्ष्मी की कृपा होती है। नंबर छह, जिस बिस्तर पर रात में हम सोते हैं, अगर वह बिस्तर हमारे मन के मुताबिक है तो रात में हमें अच्छी नींद आती है, जिससे हमारी थकान भी दूर हो जाती है। रात में सोने वाला बिस्तर सुंदर, मुलायम और आरामदायक होना चाहिए। साथ ही बिछा हुआ चादर और तकिया का रंग भी आकर्षक होना चाहिए।
लेकिन ज्यादा तेज रंग की चीजों का इस्तेमाल बिस्तर पर नहीं होना चाहिए। सोने से पहले बिस्तर को अच्छे से साफ कर लेना चाहिए। रात में सोने के पहले कपूर जलाना चाहिए। अपने कक्ष में कपूर जलाए, इससे रात में बहुत अच्छी नींद आती है और सभी तरह के तनाव भी खत्म हो जाते हैं। रात में झूठे मुंह या पैर बिना धोए नहीं सोना चाहिए। रात में सोने से दो घंटे पहले खाना खा लेना चाहिए और ज्यादा नहीं हल्का भोजन ही करना चाहिए। रात में सोने से पहले अपने इष्ट देव का नाम जरूर लेना चाहिए। हमेशा बाईं करवट लेकर ही सोना चाहिए। उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताएं और साथ ही सच्ची श्रद्धा से कमेंट में जरूर लिखें हर हर महादेव, राधे राधे देव। ओके, देव महादेव सदैव आप पर अपनी कृपा बनाए रखें। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हाँ, इस वीडियो से कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और आपके पास कोई भी सवाल नहीं तो यश लिखें, क्योंकि यश लिखने से वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता है। धन्यवाद।